चलिए तो बात करने वाले हैं siemens के बारे में। देखिए, एक लेटेस्ट खबर हम लोग को यहाँ पे प्राप्त हो रही है और कहीं ना कहीं अच्छा खासा मूव हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। दोस्तों बताना चाहूँगा कि जर्मनी के अंदर इनका एक प्लांट था, ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट, जो कि बंद था, तो वो स्टार्ट हो चुका है और ये आज इससे स्टार्ट हुआ है। तो कहीं ना कहीं अब अच्छा खासा मूव आपको कंपनी के बिजनेस के अंदर देखने को मिलेगा। देखिए, छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं, कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म में बड़ी हम लोग को देखने को मिलती हैं। ओवरऑल क्या है कि अब क्यू वन के नंबर काफ़ी सारी कंपनियों के आने वाले हैं, तो लिहाजा इस आधार पर कहीं ना कहीं कंपनी के अंदर हम लोग को प्रोडक्शन बढ़ता हुआ नजर आएगा, सेल्स के अंदर इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, ओवरऑल कंपनी का नेट प्रॉफिट भी हम लोग को उछलता हुआ नजर आ सकता है। देखिए, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से पहले भी आपको इस कंपनी के अंदर बड़ी हलचल देखने को मिली है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे आप देखें 2021 के अंदर जो अब तक के चारों क्वार्टर रहे हैं, अच्छा खासा मोमेंटम उन सारे क्वार्टर्स के अंदर आपको देखने को मिल चुका है। अब देखिए, ये जो न्यूज़ हम लोग को निकल के आई तो रिएक्शन आपको पहले से ही देखने को मिल रहा था। कंपनी ने पहले ही अनाउंस कर दिया था कि 9 जुलाई को कि ये जो प्लांट है, इस प्लांट को स्टार्ट करने वाले हैं। इस प्लांट के अंदर हम लोग को क्या देखने को मिलेगा, 1350 टन हाइड्रोजन एनुअली ये प्रोड्यूस करने वाले हैं। तो अब इस चीज़ को आप थोड़ा सा पॉजिटिव लेकर चल सकते हैं कि कहीं ना कहीं अब लॉन्ग टर्म के अंदर अच्छा खासा मूव आपको कंपनी के बिजनेस के अंदर जरूर देखने को मिलेगा। ओवरऑल अगर देखा जाए तो लगातार स्टॉक्स के अंदर अच्छा खासा मोमेंटम आपको पहले ही देखने को मिल रहा है। तो अब नज़र होने वाली है क्यू वन के ऊपर। देखिए, क्यू वन के अंदर अभी फिलहाल की डेट में जिस तरीके से ये प्लांट स्टार्ट होता हुआ नजर आ रहा है, तो कहीं ना कहीं क्यू वन के अंदर इतना इफेक्ट हमें इस प्लांट की वजह से नहीं देखने को मिलने वाला। बट अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव रिएक्शन लगातार हमें कंपनी के अंदर जिस तरीके से पहले ही देखने को मिल रहा है, तो इसका रिएक्शन भी आगे देखने को मिल सकता है। देखिए, सारी कंपनियां लॉन्ग टर्म के अंदर अच्छे खासे रिटर्न हम लोग को यहाँ पे देती हुई नजर आती हैं। तो हम लोग को अगर नज़रिया थोड़ा सा लंबा है, हम सोचते हैं कि लगभग एक से छः महीने का यहाँ पर लेकर चलते हैं और उम्मीद करते हैं कि हमारे यहाँ से लगभग तीस से चालीस परसेंट के या फिर बीस परसेंट के रिटर्न यहाँ पर बनते हुए नजर आए। तो ऐसी छोटी-छोटी खबरों पर आपको नज़र बनाकर जरूर रखनी चाहिए। अब देखिए, स्टॉक्स की बात करते हैं तो लगातार अच्छा खासा मूव आपको स्टॉक्स के अंदर पहले ही देखने को मिल चुका है। आज की बात करते हैं तो बड़ी हलचल आपको देखने को मिली, उठापटक आपको देखने को मिली, पॉजिटिव आपको ये ओपन होता हुआ नजर आया था और जिस तरीके से पूरे बाजार के सेंटिमेंट्स हम लोग को देखने को मिले तो इसके अंदर भी हम लोग को यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। ओवरऑल अगर देखें तो पिछले एक महीने के अंदर भारी उठापटक आपको इसके अंदर देखने को मिली है। बट स्टॉक्स के अंदर काफ़ी दिनों से कंसोलिडेशन का फेज चल रहा था। देखिए, ज़्यादा गिरावट इसके अंदर नहीं देखने को मिली है और अब जिस तरीके से ये न्यूज़ निकल के आ रही है तो कहीं ना कहीं अच्छा खासा मूव हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। बताना चाहूँगा दोस्तों, लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोग को दिखाई दे रही है। अब तक अगर देखा जाए तो पिछले कई सालों से लगातार जो है ग्रोथ कंपनी के बिजनेस के अंदर हम लोग को देखने को मिल रही है और कोविड के बाद से तो लगातार जो है अच्छी खासी चालीस कंपनी के अंदर पहले ही देखने को मिल चुकी है। अब देखिए, स्टॉक्स की अगर बात करते हैं तो नीचे के लेवल से हम लोग का पैसा भी दुगने से ज़्यादा करते हुए नजर आई है। अब देखिए, stock market के अंदर सारा खेल पेशेंस का है, तो जिसके पास में जितना पेशेंस उसके पास में उतना पैसा। ओवरऑल क्या है कि जिस तरीके से लगातार इसके अंदर हम लोग को अब तक के लेवल देखने को मिले हैं, तो ऐसा नहीं है कि बीच-बीच में आपको इसके अंदर बड़ी हलचलें नहीं देखने को मिली है। देखिए, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे आपको अक्सर डिसबैलेंस की स्थिति देखने को मिलती रही है, तो जिसकी वजह से स्टॉक्स प्राइस भी हम लोग को नीचे की तरफ मूव करता हुआ नजर आया है। बट अगर ओवरऑल देखें तो कहीं ना कहीं ये रिकवर कर जा रहा है, गिरावट होती है बट वापस से रिकवरी के संकेत इस कंपनी के अंदर बराबर हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से स्टॉक्स के अंदर अच्छे खासे लेवल आपको देखने को मिल रहे हैं और जिस तरीके से ये न्यूज़ निकल के आई तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव इफेक्ट हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों कंपनी के फंडामेंटल्स को बिना जांचे बिना परखे आपको किसी भी कंपनी के अंदर निवेश नहीं करना है। सबसे पहले बताना चाहूँगा कि कितनी बड़ी ये कंपनी हम लोग को दिखाई दे रही है। लगभग इकहत्तर हज़ार छः सौ दस करोड़ की ये कंपनी है। पी की बात करते हैं तो 79 के आसपास चल रहा है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो ठीक ठाक दिखाई दे रही है। डेप्ट की बात करते हैं, कंपनी के पास में आज की डेट में कोई भी कर्जा नहीं है। तो देखिए जिसके पास में कर्जा नहीं होता तो कहीं ना कहीं स्थिति हम लोग को अगर कभी बिगड़ती हुई भी नज़र आती है तो कहीं ना कहीं सुधार हमें उस कंपनी के अंदर अक्सर देखने को मिल ही जाता है। ओवरऑल अगर देखें तो कितना पैसा कंपनी के पास में फ़िलहाल की डेट में है, लगभग पाँच हज़ार पाँच सौ इक्यावन करोड़ के आसपास में कैश देखने को मिल रहा है। और अगर सेल्स की बात करते हैं तो डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिल रहा है, प्रॉफिट के अंदर डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिल रहा है। आरओई की बात करते हैं तो पॉजिटिव लेवल देखने को मिल रहे हैं। आरओसी की बात करें तो पॉजिटिव सेंटीमेंट्स आपको कंपनी के अंदर देखने को मिल रहे हैं। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि कंपनी के अंदर जो पिछला एक साल हुआ है, देखिए स्टॉक्स के अंदर लगातार अपमूव आपको देखने को मिल चुका है। पहले ही कुछ दिनों से कंसोलिडेशन का फेज भी इसके अंदर चल रहा है, तो अच्छे खासे रिटर्न जो है आम निवेशकों के इसके अंदर बनते हुए नजर आए हैं। पी चार्ट के अंदर भी हम लोग को ऊपर के लेवल देखने को मिल रहे हैं। अब देखिए जो सहयोगी कंपनियां दिखाई दे रही हैं तो उनकी स्थिति किस तरीके की है, तो साइमंस कंपनी नंबर वन पे दिखाई दे रही है। इसके बाद में काफ़ी सारी कंपनियां आती हैं। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो 2000 का प्राइस इस कंपनी का दिखाई दे रहा है। तो अगर प्राइस के आधार पर नंबर दो पे जो कंपनी हमें दिखाई दे रही है वो एबीबी पावर प्रोजेक्ट है, लगभग उन्नीस सौ चौबीस रुपये का प्राइस इसका दिखाई दे रहा है। बट अगर मार्केट वैल्यू की बात करते हैं तो 8000 करोड़ के आसपास की ये कंपनी है। बट अगर मार्केट वैल्यू में जो दूसरी सबसे बड़ी कंपनी दिखाई दे रही है वो हैवल्स इंडिया है, लगभग पैंसठ हज़ार दो सौ बानवे करोड़ का मार्केट वैल्यू है। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि जो अब तक की स्थिति कंपनी के अंदर है वो किस तरीके की रही। तो अगर ओवरऑल सेल्स देखें पाँच साल में लगभग पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट के आसपास तेज़ी देखने को मिली। पिछले अगर तीन साल की ओवरऑल स्थिति देखें तो लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास हमें यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। और अगर पिछले एक साल का मोमेंटम देखें तो बाईस परसेंट से ज़्यादा की गिरावट इसके अंदर हो चुकी है। देखिए ग्राफ पहले आपको ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा था, बट तीन साल से लगातार इसके अंदर हम लोग को यहाँ पे नीचे के लेवल देखने को मिल रहे हैं। इसी तरीके से प्रॉफिट के अंदर फिलहाल की डेट में हम लोग को यहाँ पे स्थिति दिखाई दे रही है, एक साल में नेगेटिव, तीन साल में नेगेटिव और पाँच साल में भी ये नेगेटिव ही दिखाई दे रहा है। लेकिन दोस्तों अगर बात करते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी की तो ओवरऑल स्थिति आपको यहाँ पर मजबूत देखने को मिल रही है। एक साल में लगभग आठ परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिल चुकी है, तीन साल में दस परसेंट और पाँच साल में उन्नीस परसेंट का अपमूव हमें कंपनी के अंदर देखने को मिला।
ओवरऑल अगर आरओसी की बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपको एक साल, तीन साल और पाँच साल में स्थिति बेहद मजबूत दिखाई दे रही है। साथ ही दोस्तों बताना चाहूँगा कि कंपनी के अंदर जो फिलहाल की डेट में शेयर होल्डिंग पैटर्न्स दिखाई दे रहे हैं वो किस तरीके के हैं। प्रमोटर्स, कंपनी के मालिक लगभग 75% की होल्डिंग इसके अंदर करते हैं। कोई भी प्लेज होल्डिंग इसके अंदर नहीं दिखाई दे रही। पॉजिटिव संकेत यहाँ से निकल के आ रहे हैं। डीआईएस की बात करते हैं जो कि घरेलू निवेशक हैं, लगभग साढ़े दस परसेंट के आसपास होल्डिंग बनी हुई है। पब्लिक की होल्डिंग लगभग दस परसेंट के आसपास, एफ की बात करते हैं तो चार सवा चार परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। अब देखिए कंपनी के अंदर कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स हैं और कुछ नेगेटिव पॉइंट्स हैं, तो वो क्या हैं बताना चाहूँगा दोस्तों कि कंपनी डेप्ट फ्री है। तो पहला पॉजिटिव पॉइंट्स हमें यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं इंटरेस्ट कवरेज रेशो की, जो कि अच्छा खासा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, लगभग सत्रह दशमलव नौ छः के आसपास निकल के आ रहा है। और अगर कैश कन्वर्जन साइकिल की बात करते हैं तो लगभग बत्तीस दशमलव दस डेज़ के आसपास निकल के आ रही है। प्रमोटर्स की होल्डिंग ठीक ठाक है, लगभग 75% के आसपास दिखाई दे रही है। अब जो नेगेटिव पॉइंट्स इसके अंदर हैं वो क्या हैं, तो यहाँ पे पुअर प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिल रही है। आपने देखा प्रॉफिट कंपनी का गिरता हुआ नजर आ रहा है पिछले तीन साल से। साथ ही में दोस्तों बताना चाहूँगा कि रेवेन्यू के अंदर भी हम लोग को डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिल रहा है। और अगर पी की बात करते हैं तो इस समय हाईएस्ट हमें ये मूव करता हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों बताना चाहूँगा कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जो कंपनी की इस समय हम लोग को स्थिति दिखाई दे रही है वो किस तरीके की है। देखिए सेल्स कंपनी की इंप्रूव करती हुई नजर आ रही है और अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करते हैं तो इसके अंदर भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे उछाल देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो इसके अंदर भी उछाल देखने को मिल रहा है। साथ ही दोस्तों अगर नेट प्रॉफिट की बात करते हैं दो सौ नब्बे करोड़ के आसपास निकल के आया और अगर अब देखें यानी कि क्यू फोर तो लगभग तीन सौ अट्ठाईस करोड़ के आसपास हम लोग को प्राप्त हुआ है। दोस्तों बताना चाहूँगा कि जो पिछला पूरा साल बीता है तो लगभग पाँच करोड़ के आसपास नेगेटिव आपको देखने को मिला और उसके बाद में क्यू टू में लगभग तीन सौ अट्ठाईस करोड़, क्यू थ्री की बात करते हैं दो सौ नब्बे करोड़ और क्यू फोर की अगर बात करें तो तीन सौ अट्ठाईस करोड़ के आसपास हम लोग को यहाँ पे निकल के आया। तो ओवरऑल स्थिति पॉजिटिव दिखाई दे रही है। साथ ही में दोस्तों अगर अर्निंग पर शेयर की बात करें तो इसके अंदर भी हम लोग को क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अच्छा खासा अपमूव देखने को मिल रहा है। अब देखिए कंपनी की बैलेंस शीट के बारे में बात कर लेते हैं तो टोटल रिजर्व्स कितना दिखाया जा रहा है, नौ हज़ार चार सौ दो करोड़ के आसपास हो रहा है और अगर पिछले साल का देखें तो आठ हज़ार नौ सौ बहत्तर करोड़ के आसपास था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर टोटल रिजर्व्स बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि बोरोइंग्स जीरो हैं, पॉजिटिव संकेत प्राप्त हो रहे हैं। इसी तरीके से अगर टोटल एसेट की बात करते हैं तो इक्कीस हज़ार नौ सौ पचानवे करोड़ के आसपास निकल के आ रहे हैं, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हम लोग को यहाँ पे इंप्रूव करते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही दोस्तों बताना चाहूँगा कि कंपनी के अंदर जो फिलहाल में हम लोग को डिविडेंड की स्थिति दिखाई दे रही है वो किस तरीके की है। तो यहाँ पे अगर देखें लेटेस्ट तो 2021 के अंदर सात रुपये प्रति शेयर के हिसाब से कंपनी ने डिविडेंड का ऐलान किया था। उससे पहले 2020, 2019, 2018, 2017 लगातार ये कंपनी हम लोग को डिविडेंड देती हुई नजर आ रही है। साथ ही में अगर बोनस शेयर्स की बात करें तो कोई ऐलान नहीं हुआ है। राइट इशू की बात करते हैं तो कोई यहाँ पे ऐलान नहीं हुआ है। इसी तरीके से अगर स्प्लिट की बात करें तो अभी तक स्प्लिट भी ये स्टॉक्स नहीं हुआ है। साथ ही में दोस्तों डिस्क्लोजर देना चाहूँगा कि जिस तरीके से कंपनी की इस समय स्थिति दिखाई दे रही है तो क्या कर सकते हैं इसके अंदर। फिलहाल के डेट में काफ़ी सारे निवेशक माल उठाना चाहते हैं तो देखिए माल ज़रूर उठा सकते हैं इसके अंदर, क्योंकि लॉन्ग टर्म के हिसाब से ठीक ठाक कंपनी दिखाई दे रही है। हाँ ये बात ज़रूर है कि अभी हाल फिलहाल में लगभग तीन सालों से कंपनी की सेल्स हम लोग को मायूस करती हुई नजर आई।
कंपनी के जो प्रॉफिट है वो भी हम लोग को ओवरऑल गिरता हुआ नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं इसके अंदर भी हम लोग को पॉजिटिव सेंटीमेंट्स देखने को मिल सकते हैं ओवरऑल जिस तरीके से अब तक स्थिति देखने को मिल रही है। देखिए कंपनी की जो बैलेंस शीट दिखाई दे रही है उसके अंदर कोई भी नेगेटिव पॉइंट्स हमें नहीं दे-, देखने को मिल रहा। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से बेहतरीन कंपनी है, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी इसके अंदर आप होल्ड कर सकते हैं और जैसे ही स्टॉक्स के अंदर हम लोग को गिरावट देखने को मिल सकती है वापस आप इसके अंदर ऐड भी कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप नए हैं, Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर Demat Account ओपन करा सकते हैं। बेहतरीन कंपनी इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि लॉन्ग टर्म डिलीवरी बिल्कुल फ्री है। होल्डिंग पर किसी भी तरीके का ब्रोकरेज चार्ज ये कंपनी नहीं वसूलती है। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे Demat Account ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.